नमस्कार दोस्तों ममाज धवाम आपका स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूं कद्दू की सब्जी और यह बहुत ही टेस्टी सब्जी है जिसमें हम चीनी या गुड़का परियोग कर सकते हैं तो आप यह सब्जी जरूर बनाए इसे पूरी के साथ पराठी के साथ खा सकत है बहुत ही टेस्टी बहुत ही यमी लगती तो फ्रेंस कद्दू की सब्जी में नाने के लिए यह मैंने कद्दू जो है वह कट कर लिया है पील करा है और पील करने के बाद मैंने इसको रफली चॉप कर लिया है तो जिस तद्दू जिसे सीता फल भी कहा जाता है बहुत ज और इस कड़ाही के अंदर हम छोका लगाएंगे लहजों, जीरा, मेथी और खड़ी लाल मिर्च का यह बुखा की क्लेस्टी सबजी है बस यह 30 सेटेंड तक के लिए बिलकुल यह लाल हो चुका है बेठी नहारा अब यह जो कद्दू है यह इसके अंदर हम बाल देएंगे बहुत ही आसान तरिके भी कद्दू है और बहुत ही सोषी आप इसको कचोरी और पूरी बेखा सकते हैं अब इसके अंदर जाएगा हल्दी का पाउडर जाएगे टीद वेलिट पाउडर कच आसके तो तो आप इसके इसके बाद ये नमक, ये 10 मिनट में बनने वाली जटपट सरजी है, बस इसे कुछ नहीं करना, हम अब डालके इसको चलाना है, और मीडियम फ्लेम पे इसे हम धब करके पकाएंगे, आईए से चिक कर लेते हैं, करीबन 5-6 मिनट हो चुके हैं, ये पक चुगा है, इसे हम बढ़िया से मसल कर, आप फल्टे के मदस्ते इसे अच्छे से मिक्स करें, एक सार गरें से मिक्स करके, देखिए पक चुगा है, और आप इसके अंदर हम डालेंगे, आम जोटा पाउरर, ये मैंने डाला, आम जोटा पाउरर, दालेंगे, तुगबटी लगेगी, कपर वार टेस्ट बढ़ जाएरहा है, उसमें चाट मसाला भी कवरते हैं, लेगी चाट मसाला मैं नहीं डाल के, वे उसमें काप मसाले बढ़े है, आम जोटा पाउररर डालेंगे हैं, ये अगे अ चीनी, यह में डाल गई हूँ, एक टी स्पूर्स, दो टी स्पूर्स, पुड़ा साओ, चीनी, बहुत ही इंपॉर्टेंट इसको बिल्कुल इसकी पूदर सकते, इससे ही सब्जी का एक अनोखा सा टेस्ट आता है, यह दिखे, चीनी दालने के बाद यह कैसे कलर भी बढ़िय तो अब लेक इसे हम दो, तीम मिनट तक ऐसे ही टपंएंगे और इसके बाद ग्यास को करेंगे ऑफ भी बिल्कुल बन का तैयार है, ग्यास को मैं ऑफ कर रही हूँ, आप इसे किसी भी प्याले में सर्फ कर लें, पचाबी के साथ, पूरी के साथ, पचाबी Kे साथ, पूरी को बनाएं जरूर और खाये जरूर पूरी और कचोरी के सब बहुत ही यम्मी बहुत ही टेस्टी लगती है जरूर बनाएं और कमेंट बॉक्स में शेयर करें अपना लोगा।